अब यहां पर मैं कुछ भी लिखूंगा ना जिसमें अपना यह साइन अपकर पेज बना रहो ना अब यहां पर यह एक एरर आ जाएगा यह वाला इस एरर को खोलिये का दर एक्सपैंड कीजेगा अपने सर्वर के लॉग्स देखाईएगा सर्वर अपी लोकल उस्टी चला रहा हूं हां तो वह दिखाईएगा लॉग्स उसके नेटवर्क इस नेटवर्क में आगे हूं मैं तर लॉग्स आपको कहा हूं दिखाने सर्वर जहां पर रन ओरह यह पका उसके लॉग्स दिखाईए नए वो कदर से न आएगे यह वो जहां लोकल ऊसमें चल रहा है वह पर जाए तर्मेनर पर यह यह पर लॉग्स में कोई अरर अपके बस यहां पर कोई error नहीं है नहीं है जेखे सर यहां पर यह मांगो भी चुनेक्ट हो रहे है यह आपका 4000 पे चल रहा है और वहां से आप कॉल किस पर कर रहे हैं जरा वापस जाएगे को जो फ्रन्टेंड उसको 5000 पर रखा होगए और जो सर्वर उसको 4000 पर रखा होगए इन जरा इन जाएगा कॉन से पॉर्ट पे कॉल हुआ है यह पर यहाँ किसी दूसरे पॉर्ट पे कॉल हुआ है करें दुबहरे रिक्वेस्ट वो कीजे सर यहां पीजे रहें 5000 नहीं न 5001 पे आपने रिक्वेस्ट किये न जी सर सर्वर तो आपका 4000 पे चल रहा है अभी तो देखा तो हमने सर यह देखें सर्वर आपका 4000 पे चल रहा है तो यह फिर जो मेरा साइन अप पना हुगा है यहां लागन पना हुगा है इसको भी 4000 कर दो देखें आप जिस पॉर्ट पे सर्वर आपका चल रहा होगा ना उसी पॉर्ट पे ही रिक्वेस्ट बेजेंगे तो मिलेगी यह अपने रिक्वेस्ट बेजी भी गलब पॉर्ट पे यह तो अफ्रेंड पे अपना पर्ट चेंज कर देंगे यह तो बेकर नवी पे कर देंगे दोनों पॉर्ट सेम होनी चाहिए ने जिस पर रिक्वेस्ट कर देंगे जैए कि वो आपके लेक्ट्स या आपको थेश लिए का आपडिय निखके लिग पॉष्ट इस ली है तो आपका जो फ्रेंट थे श्ट शॉड़ देंगे लिगन जो सर्वर आप चला रहा है ना जिस पोलड पर रन वेज़ेंगे यह 1 फोर थाउजन पूरागर अपका चलाए अब के बस अब वो अर्र नहीं आना चाहिए अब सर्वर पर लॉग आने चाहिए आपके अब जिसर ये सपे अरर गया अब आप देखेंगा फॉर अंड्रेड आया अब अब के सर्वर पर लॉग आया होगा कुछ अब देखेंगा नञीесп? 400 एया अर्र मुछळ रिख आया अब जहाँ भी मतलिफ अब यह देखेंगा जो आ में यह इसमेरिटा कोई शिवक्वायल फिस रिक्वायर था ति अपने भी यह कोई चीज रेगाइड ए पैस्तिन PLAY दो आ प्रठायियमेल चेइंज करmates यह पाज़्ारब करें तो अरण गुझा तो उसकी नहीं दिये गाश्चार जैसा है तो उसकी नहीं दिये गार जिसाना अरेडी एक्जिस्ट कर रहे है प्रेगजंपल अभी यह अरेड़ी एग्जिस्ट कर थो यहां पर अधोग पी मैसिज दुआना जाहिए ना कि यह अरेड़ी एग्जिस्ट्ट है हा नहीं वह जो अपने रिस्पॉंस बेगा दें कि अल्रीड़ी एंग्जिस्टट्ट्थ यहां जाएगा जैसे अपने response बेज़ आवे ने user has created वैसे ही आपर response लिखके लगा दें user already exist that's it तो वो आजएगा response आपके बस अच्छा जिए अब मैं अपनी screen दुबारा से share कर देता हूँ और हम code पे चले रहते हैं अच्छा यह आपका मज़ीद कोई question है तो वहम lecture के end में उसको कोशिश करते हैं address करने की असल मैंने code ना काफी सारा code लिखना है तो वो मैं कोशिश कर रहा हूँ कि मैं code जल्दी से वो complete करें ताके यह question फिर सारे कोशिश करेंगे एक साथ पिर उसको ले ले लें आपके ना अच्छा जी आतिफ उमर कह रहे हैं आपकी आवाज नहीं आ रही है दो-दो करके आ रही है अच्छा आवाज मेरी clear नहीं आ रही है सर वो डेटा बेस के लिए 3D यूज करें या वो लास्ट लेक्टर में आपने कोश बताया ता उसको यूज करें यूज करें ला कॉमपास वाला कॉमपास यूज कर ले यह की बात दोनों एक ही है व अच्छा यर मेरी आवाज ठीक क्यो नहीं आ रही है मजराल यार इंटरनेट तो मेरा बिल्कु ठीक चल रहा है तरवाद ही नहीं आ रही है अच्छा मेरे पास से न देखें यह उपर अपलोड देख रहे हैं आपको यह अपलोड अगर मेरे पास के कंटिनियस चल रहा है न अगर 600 kbps तक जा रहा है तो इसका अच्छा मैं वीडियो अन आउन करूंगा न तो यह बढ़ जाएगा अभी देखें यह 600 तक जा रहा है न वीडियो अन करूंगा तो वन अमबी तक हो जाना चाहिए इसको तो बस देखें बिल्कुल सही है मेरे पास सही बिल्कुल सही डेटा सेंड हो रहा है न यही इसी से मुझे पता लगता है अग पहले इसका मतलब है मेरी वीड़ी और मेरी आवाज बिल्कुल सही ड्रांसफर हो रही है तो कैंड़ी अगर आपके पस आवाज क कोई इसू है न जिन लोगों केबाश बताए न उन वह ने उन बेए बिल्कुल सही नहीं है आवाज वह कैंड़ी डिसकनेक्ट करें अपना ब्राउजर बंद करके और ब्राउजर को खोलें फिर और फिर दुबारा से मीटिंग को जॉइन करें ना सही है ये करके देखें अगर स्टिल कोई प्राउबलम है तो फिर बताईएगा था अब जबरदस्त अब मैं स्क्रीन शेयर कर चुका हूं और मैं आज आता हूं हमारे क कोड़ में अच्छा जी और ओपन कर लेते हैं हम हमारा मर्न स्टैक डिवेलपमेंट अच्छा लास्ट क्लास में हम कॉंटेक्स अपियाई को थोड़ा सा हमने डिसकस किया था कॉंटेक्स अपियाई होपफुली सब लोगों ने हाथ से अपने बना लिया होगा ठीक है आर्टिकल भी मैंने शेयर कर दिया था जिस से मैं करके दिखा रहा था अच्छा आज हम जो है इस code को मजीद आगे बढ़ाते हैं और हम अपने जो login sign up है न उसको हम मजीद आगे बढ़ाने की कोशिश करते हैं जिस आज हम पढ़ेंगे इंशालला JWT के tokens मतलब वो ही login sign up की app है वो ही server है एक additional चीज हम पढ़ेंगे यह incremental way में हम एक एक करेंगे चीज़ें इसमें add करते जा रहे हैं यह अभी copies की बन रही है ठीक है क्योंकि यह node module का folder काफी heavy किसम का होता है तो इसको copy होने में थोड़ा सा time लगता है ठीक है तो मैंने कहा के 9 और मैंने कहा JWT सही है JWT authentication और login sign ठीक है तो यह बिल्कुल वो ही app है वो ही सब कुछ है यह जो हमारे पास पहले था लेकिन अब हम उसमें क्या करेंगे छोटी सी एक addition करेंगे JWT की addition तो हमने क्या कर लेना है हमने सबसे पहले चला जाना है उस folder में cd 404 react अच्छा उसके बाद cd और 9 JWT authentication ठीक है इस folder में आ चुक हूँ इस folder में आने के बाद मुझे जाना है web में cd web और npm स्टार्ट कर देना है ताके web जो है मेरा वो अब मैंने क्या करना है अगला काम मैं चला जाता हूँ सबसे पहले अपने जाता हूँ सबसे पहले अपने server.mjs की file में ठीक है अब server.mjs की file में जाने के बाद जब मैं sign up को छोड़ देते हैं हमें अभी login वाला काम करना है login हमने चला लिया था ना इसके अंदर एक मिनट जरा login को एक बार हम चला के देख लेते हैं कि login में क्या कर लिया था हमने login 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 अच्छा और login में हमने ये शायद कर लिया था कि login successful लिखाव आ रहा था और sign in response हाँ login successful लिखाव आ रहा था लेकिन login successful लिखाव आने के साथ साथ मेरे पास मुझे server से एक token भी भीजवाना है server से मुझे एक token भी भीजवाना है जिसमें मैं क्या करूँगा जिसके जरीए मैं जो subsequent request है मेरी इसके बात जो मैं request करूँगा उसमें वो token रख के साथ में भीजा करूँगा ठीक है तो जैसे अब login और sign up है ये तो unauthenticated APIs है लेकिन नि तो अनल के जो पर home है जैसरे ठीक है अच्छा जैसे के profile एक हो सकता है तो मैं काम करता हूँ एक न प्रोफाइल की API बना लेता हूँ मैं क्या करता हूँ एक profile की API बनाने के लिए बलके यह बनावात हो यहां पे user शख और उसके बाद यूज़र और उसके बाद user की user की जो भी id है यह underscore id वाले id की बात हो रही है अच्छा और मैंने का user.find1 करूँगा क्योंकि जाहरे मुझे एक profile चाहिए तो मैं find1 करूँगा और मैंने क्या का underscore id equals to request.params.id यह मैंने यहां पर लिख दिया मैंने का भाई find1 करो इस id के जरीए और जो भी कुछ मिलता है उठा के क्या कर दो भेजदो उठा के वापिस भेजदो तो यह user get कर रहा हूँ मैं एक user get कर रहा हूँ या समझे है profile get कर रहा हूँ तो यह जो API है इसको मैं कहां पर लगा लेता हूँ एक नया component बना लेता हूँ इसको हटा के मैं profile बना देता हूँ अच्छा तो profile बनाने के पद क्या होगा कि यह वाली API मैं call करूँगा और यह वाली API call करने के साथ सेथ मैं क्या करूँगा user अपना display करवा दूँगा इस screen के उपर ठीक है तो मैं जाता हूँ ज़र अपने component के अंदर src component यह जो about का component है न इसी की मैं copy बना लेता हूँ और इसको कह देता हूँ कि यह क्या है profile बना दिया मैंने इसका नाम से इसका नाम मैंने क्या रख दिया profile इसका नाम रख दिया ठीक है इसका नाम मैंने profile रख दिया और profile यहां से export हो गया ठीक है, copy बनाई है मैंने, अच्छा, इस page की उपर क्या होगा, इस page की उपर ये होगा, कि एक बनावा होगा, use effect इसके अंदर, ठीक है, एक use effect इसके अंदर बनावा होगा, और वो use effect क्या कर रहा होगा, एक internet पे API की request मार रहा होगा, API की request हम कौन से component में करते थे, वहीं से ज़रा copy कर लेते हैं, मेरा खैल है, login में तो हमने किया भे न, login से copy कर के लिए आते है, login में ये request हमने भेजी भी है, okay, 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 base URL, ठीक है, यही से मैंने पूरी copy कर ली request में, मैंने का भई, localhost 5001 पे request मारो अब, और 5001 पे request मार के क्या करो, यहाँ पे वो नी हुआ, अब क्या रहा रहा है इसको, okay, यह async नहीं है, okay, अच्छा, use effect के अंदर न, एक restriction होती है, मेरे बास, use effect के अंदर restriction ही होती है, कि use effect के यह जो function है, न, direct में इसको async नहीं बना सकता, तो इसके अंदर मुझे एक छोटा सा function और बनाना पड़ेगा, ठीक है, इसके अंदर एक छोटा सा function मुझे और बनाना पड़ेगा, जिसका नाम मैं रखूँगा, async, okay, यह function क्या है, यह async function है, ठीक है, और इस async function के अंदर न, मैं यह सारा कुछ transfer कर दूँगा, यह जब पूरा का पूरा है, ठीक है, और इसका function का नाम क्या रखूँग अब get profile equals to, ठीक है, मैंने का const get profile equal to यह function, ठीक है, और यह function पूरा क्या करता है, यह पूरा का पूरा function यह कर रहा होता है, कि मेरी profile get करके ला रहा होता है, क्या है उसका user slash और, किसी भी user की अभी फिलाल underscore id मैं यह आपर type कर देता हूँ, जैसे कि यह जो profile थी न, अचा इसमें underscore id नहीं आ रही है, लगा देते हैं, इसमें underscore id, server पर गया मैं, मैंने कहा कि यह जो login है, login की API है, इसमें वो भी भेजो, कहां चली गए, login की यह रही, login की API है, इसमें जो response भेजते हैं, हम इसमें क्या भेजो, underscore id भी भेजो, ठीक है, underscore id था कि मुझे पता चले न, कि कौन है user, और मैं login पर जाके यह जारा login करता हूँ दुबारा, अब मुझे यह underscore id भी भेजेगा, ठीक है, तो यह मेरी profile की ID है, तो मैंने इसको copy कर लिया, फिलाल के लिए हापे, hardcoded copy किया है फिलाल, और मैंने का, जब profile get करोगे न, तो इस बंदे की profile get करना, base URL, user और यह idea मैंने यहापे हाथ से रख दी, ठीक है, मैंने का, इसकी profile get करके लाओ, और इसमें मुझे body में तो कुछ भेजना नहीं है, क्योंकि get की request है न, get की request में body में, हम आम तोर पर कुछ नहीं बेज रहे होते हैं, ठीक है, तो मैंने का, बाई, यह response आएगा, response के अंदर data आएगा, और data पर हम अभी फिलाल dispatch बगएरा कुछ नहीं, बलके नहीं, dispatch करवा देते हैं, user login है न, यह, user login बलके छोड़ो, अभी dispatch नहीं करवा देते हैं, और यहाँ पर मुझे क्या चाहिए होगा, एक state variable चाहिए होगा, screen पर प्रेंट करवाने के लिए, मैंने का, let, बलके const कर देता है, const करना ज्यादा सही रहता है, most of the time, मैंने का के, बाई, profile, comma, set profile equals to use state, और मैंने का, शुरू में क्या होगा, यह empty object होगा, ठीक है, उसके बाद इसके अंदर क्या आ जाएगा, data आ जाएगा, अच्छा, मैंने का कि, response.data के अंदर जो भी कुछ आ रहा है, वो क्या करदो, set profile में करके, जो है न, वो response.data इसके अंदर रखवा, ठीक है, अगर error आ जाएगा, तो screen पे error प्रिंट कर दो, और कुछ भी ना करूँ, तो अब मैं क्या करने लगाँ, कि जैसे ही मैं, अच्छा, इसको, function को मुझे call भी करना पड़ेगा, कैसे मैं call करूँगा, इस function को, इसको मैं काऊँगा, get profile, ऐसे, और यहाँ पर लाकर इसको call करूँगा, एक बार, ठीक है, ठीक है, तो मैंने ये, ऐसे तरीका कर दी है, अच्छा, एक दफ़ा मैं login पे वापिस जाता हूँ, अच्छा, अब मैंने स्क्रीन पे ये print करवाना है, यूजर का नाम वगएरा, ये सारी चीज़ में प्रिंट करवानी है, ठीक है, कैसे प्रिंट करवाऊंगा, मैं, मैंने यहाँ पर कहा, के भाई, name equals to profile.firstname, ठीक है, और profile. ऐसी या आता है न मेरे पास, firstname, lastname, email और age, और id. सभी है, और underscore id मैंने सबसे top पे रखवा देनी है. सभी, ये सारा कुछ मैंने लागे हैं, यहाँ पर प्रिंट करवा दिया. अच्छा, मुझे सबके last में क्या चाहिए, एक अदद line break भी चाहिए. तो मैंने क्या किया, मैंने का, भाई, BR भी करो गया भर दफ़ा, ये सब कुछ प्रिंट करने से पहले, BR करो गया. अच्छा, ये न अभी दे देगा, error, error क्यों दे देगा, वो भी बताता हूँ. अच्छा, profile को मैंने अभी तक screen पर प्रिंट नहीं करवाया. ठीक, profile यहाँ बनावा तो है, लेकिन screen पर प्रिंट नहीं है अभी तक. Screen पर मैं इसको प्रिंट कैसे करवाऊंगा? अच्छा, home पर गया, sorry, home पर क्यों जाओंगा, मैं, app.js में, app.jsx में गया, और मैंने का, about का बटन नहीं हटा दो, यहाँ पर रख दो, profile का बटन, ठीक है? अब आउट तो मैंने वैसी ही बताने के लिए किया था न, अभी profile आ गया, तो हम profile कर देते हैं, about मैंने क्या कर दिया? ठीक है, profile को import कर लिए, और profile ही रखवा दिया, मैंने का, भाई, इस बटन पर क्लिक हो, तो profile पे लेकर जाओ, अच्छा, navbar में भी button मैं change कर देता हूँ, navbar में क्या था, slash about था न, मैंने का, slash profile ही है, और, ठीक है, मैंने router को थोड़ा configuration change कर दी, अब यह profile का button क्लिक करता हूँ, तो यहाँ पे profile आ जाता है, और साथ साथ क्या आ जाता है, यह क्या हुआ, सर्वर पे कोई error आ गिया है, मेरा, सर्वर पे यह user जो get होता था मेरा, user slash ID, इसमें क्या कोई error है, user slash ID साही तो है, यह error क्यों आ रहा है, इसके अंदर, आपने post के request किया, आपने post की रहा है, इसको उज़े get करना जा है, yes, देंगे इसका मतलब है आप लोगों को समझ में आना शुरू हो गया है, यह मेरे लिए बड़ी बड़ी हुशी की आपने post के रिक्वेस्ट की रहा है की बात है, क्या आप लोगों को न यह चीज़ें समझ में आना शुरू हो गई है, well done यार, अच्छा, एक चीज़ और यहां पर मैं बताता चलू, कि जब भी आप न इस तरह करके न data कोई print करवाते हैं, तो आप क्या करते हैं, यहां पर एक छोटा सा एक question mark लगाते हैं, this is called knowledge operator, सही है, knowledge operator से क्या होता है, अगर मिसाल के तोर पर database से जो data आया, अब अगर मिसाल के तोर पर first name उसमें undefine आ गया, आ जाता है कभी-कभी, ठीक है, sir, API से data हमेशा एक जैसा नहीं आता, हो सकता है कभी कोई एक field miss हो उसके अंदर, तो यह knowledge operator आपने इसमें लाजमी use करना है उससे क्या होता है कि code आपका break नहीं होता, ठीक है, मिसाल के तोर पर मैं इसके अंदर कोई ऐसी चीज़ प्रिंट करवा देता हूँ, dot date, नहीं, dot date नहीं, dot abc, ठीक है, आपको पता है, abc जो वो मौजूद नहीं है, API जो data है, उसमें abc मौजूद नहीं है, तो अब मैं अगर मैं इस पर question mark लगा दूगा यहां पर, तो फिर यह error नहीं आएगा, और code मेरा break नहीं होगा, सही है, यह देखो, मैंने ऐसी चीज़ प्रिंट करवाई भी है, जो database से आ भी नहीं है, लेकिन code मेरा break नहीं हुगा, उसकी वज़ा से, वो चीज़ प्रिंट नहीं हुई, जायरे नहीं आई, तो प्रिंट नहीं हुई, तो question mark आपको लगाने से यह benefit होता है, तो फिल हल मैं क्या करता हूँ, अभी age यहां पर प्रिंट करवा देता हूँ, जो actual data है मेरा, वो मैंने प्रिंट करवा दिया है, तो question mark आपने हमेशा लगाना है, जब भी आपको API से आने ठीक है, मैं क्या करूँगा, यह पूरिया का पूरा जो है, वो ternary operator के अंदर डाल दूँगा, कैसे करूँगा मैं, मैं एक और div मुझे बनानी पड़ेगी यहां पर, ठीक है, एक और div बना के मैंने सब को div के अंदर कर दिया, ठीक है, मैंने का यह वाली div सिर्फ आपको उस अंदर करूँगा, मैंने का profile अगर, ठीक है, अच्छा profile को शुरू में मैंने क्या रख था भाई दवे, empty object ने, इसको शुरू में नल रख देता हूँ, नल इसलिए रख रहा हूँ, टागे check करने में असानी हो, इसमें बहुत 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 बैतर लगा लेत मैंने का अगर profile null हो तो क्या करो यहाँ पे ऐसे empty string बलके null यहाँ पे रखो ठीक है otherwise क्या करो यह पूरा का पूरा div उसकी जग़ा पे display करो मैंने यहाँ से cut किया इसको यहाँ पे इसको ठीक है समझ आया है क्या हुआ यह ternary operator है मैंने का null दिखा दो यहाँ पे इसको मैं दो line हो में कर देता हूँ ताकि ज्यादा बहतर तोर से समझ में आयर ठीक है टernary operator अगर profile अगर null हो तो null दिखा दो कुछ भी ना दिखा ओ मतलब null नजर नहीं आता otherwise यह दिखा दो अगर profile null नहीं मतलब को data हो तो यह दिखा दो अच्छा अब मैं देखो refresh करूँगा ना तो यह पूरा का पूरा ही गायव होगा शुरू मैं इसको मैं अगर इसका network थोड़ा slow करूँगा ना फिर सभी दिखे गई network में गया network में मैंने कहा कि अब थोड़ी देर में refresh हो गई है इंटरनेट पर थोड़ी देर में हो रहा है अच्छा नल की जगह अगर मैं दिखाना चाहूँ loading तो मैं क्या करूँगा मैं यह पर div लगा दूँग एक मैं बोलूँगा भई loading दिखा दो okay क्या बग्वास है मैंने कह loading dot dot सही है मैंने कहा अगर profile null हो तो दिखाओ loading और अगर profile null नहीं हो कुछ और हो तो यह पूरी profile दिखा दो अब शुरू में देखना loading लिखा वाएगा सही है refresh यह बहुत ही slow हो गया यह तो loading और उसके बाब profile ठीक है जी तो हमारा यह मकसद सेट हो गया तो यह मेरा profile का जो page है यह मुझे बगैर login कि यह नहीं दिखाना है मैंने यह profile का page जस्ट इसलिए बनाया है ताकि मैं आपको बता सकूँ कि अभी यह बंदा का login नहीं है तो यह profile का page नजर नहीं आना चाहिए ठीक है तो मुझे पता किसे चलेगा कि बंदा login है या नहीं है तो पहले मुझे login के उपर क्या भेजना पड़ेगा login का जो response आता है उस पर मुझे JWT का एक token भेजना पड़ेगा server से बना के ठीक है जो कि मैंने अभी तक नहीं बनाया हुआ था तो मैं वापिस अब server के code में आ जाता हूँ और server के code में आके मैंने क्या करना है जहां पर बंदा login करता है यह भाई देवर थोड़ी organization इसकी खराब हुई भी है login और sign up तो शुरू में होना चाहिए ना इसको मैं cut करके शुरू में ले आता हूँ ताके वो आगे पीछे हुआ हुआ है ठीक है तो अभी पहले login है फिर sign up है फिर users है और फिर single user है ठीक है और भी इसमें हम नीचे बनाते जाएंगे थोड़ी थोड़ी जेर में न APIs अच्छा अब मैंने इसमें क्या करना है मैंने सबसे पहले JWT को import करना है यहां पर सही है मैं चला जाता हूँ JWT और साथ में NPM सही है यह आ गया मेरे पास JSON Web Tokens अच्छा तो सबसे पहले मैं इसको install कर लूँगा अपने server में इस library को मैं अपने server पे install कर लूँगा मैंने server को stop किया इसको install किया और enter कर गया ठीक है यह install हो चुक है अब install करने के बाद आगे क्या करना है usage में इसको जो है न मुझे यह वो करना बताएगा require करना बता रहा है मुझे ठीक है यह require करना बता रहा है इसर राउट को फोल्डर बना दे अलग से नहीं अभी फिलाल अभी हम राउट को फोल्डर नहीं मना रहे हैं वो उसके लिए अलग क्लास में हम कोशिश करेंगे बना लेगी न चलो इसको हाथ से लिख लेते हैं इंपोर्ट ठीक है तो यह मैंने इसको इंपोर्ट हाथ से लिख लिख लिया क्मांड इसकी क्योंकि वो आटोमेटिक सजेशन वो नहीं दे रहा था कोई बात नहीं आटोमेटिक सजेशन ना भी दे तो हमें क्या पर्ण पड़ता है हमें आता है कोड़ हम हाथ से लिख लेंगे अच्छा अब मुझे क्या करना है मेरे सर्वर का एक अदद सीक्रेट होना चाहिए मेरे पास ठीक है तो मुझे शुरू में यहाँ पर क्या बनाना पड़ेगा मेरे सर्वर का जो सीक्रेट है वो मुझे बनाना पड़ेगा मैंने का const secret equals to मैं क्या लिखूँगा इसके अंदर मैं लिखूँगा process.env.secret और topsecret ठीक है यह जो secret जो लिखावा होगा न यह आपके environment variable में लिखावा होगा अब environment variable में कैसे चीज़ों को save कराते हैं mongodb का जो यह uri है जो mongodb का जो uri है जिससे mongodb connect करते हैं कहां गया वो नीचे यह रहा यह भी आपके environment variable में होना चाहिए ठीक है यहाँ पे भी आप क्या अब आपके जो आपके जो आपके तो आपके तो आपके इसको इन्वाइर्मेंट वेरियबल में रखेंगे लेकिन अभी तक आपके जो login हो insecure हो जाएगा अच्छा अब आपने क्या किया top secret आपके बऊस अब क्या करेंगे आप अब आप यह करेंगे किजब बंदा log in करता है जब क्या करता है बंदा जब बंदा login करता है तो आपको उसके login complete होने के बाद क्या करना पड़ेगा एक अदर यहाँ पे जैसे मैंने to do लगाया वा था मैं पहले ही कि मुझे JWT add करना है तो आप ऐसे करेंगे JWT.sign और उसमें कुछ data आप रखेंगे अपनी मरजी का और उसके क्या रखेंगे आप सर्वर का secret secret रखेंगे ठीक है यह token आपका तयार हो गया JWT था ना क्या था नाम इसका हाँ JWT नाम था ठीक है जो require उपर किया ना वो उसी नाम से यहाँ भी लिखना होता है तो आपने का JWT.sign और कुछ data रखेंगे आप तो मैं इस मिसाल के तौर पर यूजर का email रख देता हूँ email रख देता हूँगा मैंने का भाई body.email सही है मैंने just इसमें email रख दिया और इसमें मैंने क्या रखवा दिया एक और created on और मैंने का के भाई date.now ठीक है इसमें मैंने वो time रखवा दिया जिस पर क्या हुआ है create हुआ है date.now तो इसको मैं line break कर लेता हूँ काफी लंबा चोड़ा होगी है ठीक है तो यह मैंने token तयार कर लिया यह मैंने token तयार कर लिया अब जरा मैं देख लेता हूँ इसमें मैंने कोई गड़वड तो नहीं किया अच्छा वो created on इसको ना iat किया जाता है यह मैंने गलत लिख दिया था created on नहीं होता है वो iat होता है किस वक्त यह issue हुआ है और किस वक्त यह expire होगा वो सब हम यहां पर लिख रहे होते हैं इसको किया जाता है iat issue at iat का मतलब है issue at और उसके बाद है exp exp में हम क्या गर रहे होते है expire बता रहे होते हैं कि यह expire कब होगा expire भी यहां लिखा वाद है भी इसने हाई यह रहा यह इसका expire है कि यह token जो भी मैंने बनाया कितनी देर में यह automatically expire हो जाए ठीक है अच्छा यह जो iat इसने भी लिखना बताया वादा न कैसे लिखना बताया वाद है इसने यह पूरा ic का ही copy कर लेते हैं यह ऐसे इन्होंने iat लिखना बताया वह है कि इस तरह करके लिखा जाएगा यह क्या कर दिया error आ रहा है सई इसने बोला date.now divide करो इसको क्या कहते है 1000 से यह क्योंके millisecond में दे रहा होता है और इसमें न seconds में उसको चाहिए होता है तो इसलिए इसको divide किया thousands है ताके seconds में answer आ जाए और उसको minus कर दिया है 30 seconds minus पता नहीं क्योंकि है minus क्योंकि है इसमें लिखा है याभी कि back date JWT 30 seconds तो हमते tidak 30 seconds ज Taking us both क्यों 30 seconds इसने बताया है कि 0.30 seconds क्यों किये अगर यह आप यह निदे के पार token पहुँचेगा उसको लगेगा कि जिए token 30 seconds पहले जईणरेट होगा eject अच्छा और expire जो है देखें अब expire में इसने क्या किया है पहले तो second को second में convert कर लिया अब second में क्या किया है 60 multiply by 60 ठीक है 60 second multiply by 60 minute तो यानि एक घंटे बाद का time expire के अंदर इसने provide किया हुआ है ठीक है एक घंटे बाद का जो भी अभी time हो रहा है एक घंटे बाद का तो हम इसको क्या करते हैं हम इसको थोड़ा कम कर लेते हैं हम कहते हैं वाई 3 minute ठीक है 3 minute का token है हमारा 3 minute में expire हो जाएगा automatically चलो वो बाद में करेंगे बलगे अभी तो इसको ऐसी करके चलाते है ना पहले अच्छा ये जो token है इसको मैं क्या करवा लेता हूँ अब screen पर यहाँ पर print करवा लेता हूँ console.log के जो मेरा token है token को मैंने print करवा लिया अब ये token मैंने भेजना कहां पर है ये मैंने token भेजना है response.send में करके ये token मुझे नहीं भेजना है ये बहुत जरूरी बात है इस token को मुझे भेजना है cookies में response.cookies के अंदर मुझे रखके भेजना है अच्छा मैं भूल गया हूँ ज़रा response.cookies में कैसे रखके भेजते हैं इसमें cookies का जिगर है तो हमने express के documents में चलके देखते है ठीक है ये cookies का इन्होंने reference बनाया हुए document अच्छा response.cookie में name रखते हैं आप और value रखते हैं ठीक है असान है बहुत मुझे याद आगी है अच्छा name मैंने क्या रखा मैंने खा token ठीक है और comma डालके मैंने value रखवा दी token बस that's it ये मैंने cookies में रखके भिजवा दिया ठीक है अच्छा एक होती है htdps only bookies ये वो वाली रखे है न मैंने झाली बस्सक्षब सम्सक्षब हर्ग्स hired यार बलकि मैं अपने ही पुराने कोड में से ना देख लेता हूं कि वह मैंने कैसे किया था कौन सा था वो यह आ गया ना यह लॉग इन बनाया है किसी दूसरी क्लास के लिए यह किसी दूसरी क्लास में बढ़ाया था मैंने उसका कोड ही आचा तो यह इस तरह करके मुझे रखना होता है को ट्रू करने से क्या होता है कि यह het TTPS-only cookies असल में दो तरह की होती है एक Secure cookies होती है और एक Public cookies होती है तो जो HTTPS only cookie होती है न वो secure cookies होती है ठीक है तो हमने वो बला इस्तमाल करना है हमने ये simple cookies को इस्तमाल नहीं करना है ठीक है तो मैंने का भाई token और मैंने क्या करवा दिया उसके आगे token रखवा दिया और max age अचा cookie भी ना automatically expire हो जाता है तो max age में मैंने क्या रखवा दिया ये भी इ तो 84,000 seconds मैंने इसको दिये है तो शायद ये पता नहीं 30 day का इस तरह कुछ है बलके हम देख लेते हैं न क्या था वो 8,6,4 8,6,4 और 5,0 8,6,4 टू डेज अच्छा 24 hours है ठीक है 8,6,4 और 5,0 जाए वो ये 24 hours है तो ये इसका मतलब क्या हुआ है कि जो cookie में set करवाऊंगा ना ये automatically 24 hour में क्या हो जाएगी expire हो जाएगी खतम हो जाएगी अच्छा यहाँ पर मैंने 60 minute का रखवाया है यहाँ पर मैंने 24 hour का नहीं रखवाया है ठीक है तो दोनों में से कोई भी अगर पहले expire हो गया ना तो बंदा automatically क्या हो जाएगा लॉग आउट हो जाएगा लॉग नहीं रहेगा बंदा यह automatically बंदा क्या हो जाएगा लॉग आउट हो जाएगा अच्छा अब हम वापस आते हैं वापस आके अब मैं जब यह API कॉल करूंगा ना अपनी ठीक है अब यहाँ पर चेक करें इस जगह पर cookies में क्या लिखा वार जाता हूँ अब मैं जाता हूँ console पे और जब मैं sign in करूंगा अब तो जैसे ही मैंने sign in किया तो आप note करेंगे कि यहाँ पर response में तो मेरे पास कोई token नहीं आया है लेकिन एक token automatically आके कहां पर save हो जाना चाहिए यहां पर save हो जाना चाहिए अड़े क्यों नहीं आया भाई अड़े क्यों नहीं आया भाई सवाल तक हाँ बोलो यह जैसे आपने नहीं यहां दिख्था ही 24 और में आप किसी लंबे टाइम का देदे आप कोई ऐसा इसा इशू नहीं है तो इसको अगले पांच साल का भी लगा के दे सकते है कोई ऐसा इसा इशू नहीं है ठीक है को इतने लंबे टाइम का लगादे है को एसा इसा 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 इशू नहीं है ठीक है को इतने लंबे टाइम का cookies को क्या हो गया code चेक करता हूँ, तो login के code में क्या होगा है यहाँ पर, यह HTTPS true लगाव होगा यह रहा, exios के जरीए मैं request भेज रहा हूँ और इसमें credentials क्या लगाव है, true, तो credentials true मुझे लगा के ज़रूर भेजना है, otherwise server पर वो HTTPS cookies का मुझे option नहीं मिल रहा होता, ठीक है तो मैं ऐसे कर लेता हूँ, अच्छा मैं अपने front end पर जाता हूँ वापिस, और front end पर जाके मैं login के अंदर जाता हूँ, और login पर जहां से मैं यह exios के request भेज रहा हूँ, पोस्ट की, इसमें मुझे options के अंदर, क्या भेजना होता है अच्छा body हो गई, उसके बाद comma डालके यहाँ पर मुझे क्या भेजना होता है, config, तो config में क्या लिखूंगा मैं, credentials, with credentials और true, ठीक है, यह exios के documents में भी यह बात लिखी वी है, mention होई भी है, तो कोई ऐसी बात नहीं है, आप वहाँ से भी देख सकते हैं, अगर यह request जाएगी न, server पर, तो वहाँ पर HTTPS वाले न, features मुझे सारे available हो गया, ठीक है, यह मैंने request कर दी, proper कर दिया, सब कुछ okay कर दिया, अब आते हैं अब दुबारा से इसको मैं refresh करता हूँ, और इसको मैं sign-in करने की कोशिश करता हूँ, अब क्या हुगा, has been blocked by course origin policy, does not pass the course origin check, okay, अच्छा, अभी मैं कहां पर मौझूद हूँ, अभी मैं localhost 3000 पर मौझूद हूँ, और मैं request कहां पर कर रहा हूँ, मैं request कर रहा हूँ, localhost 5000 बन पर, इसक्रीन शेयर नहीं है आपके बस, इसक्रीन तो शेयर है मेरी, दुबारा कर देता हूँ, मैं यह लो, अच्छा, इसने ना मेरे course origin को क्या कर दिया, ब्लॉक कर दिया, 50001 पर इसने मना कर दिया कि भाई आप नहीं आ सकते, अच्छा, इसके लिए मुझे क्या करना होता है, यह जो course लगाया था न, हमने यहाद है, शुरू में हमने course करके एक चीज लगाई दी, इस course को हमने क्या देना होता है, थोड़ी सी configuration इसको में देनी होती है, वो भी हम यहाँ से देख लेते हैं, इस code से, कि उसको मुझे कैसे करके configure करना होता है, ठीक है, मैं server पर चला जाता हूँ वापस, और यहाँ पर आप server पर अगर देखेंगे, तो course में थोड़ी सी configuration यहाँ पर कीवी है, हमने, जिसके अंदर configuration में क्या बताया है हमने, कि credentials true होंगे, जो request आएगी न, उसमे credentials true होंगे, और वो request कहां से आएगी, यह भी हमने उसको mention कर दिया, यह भी हमने उसको बता दिया, तो अब course को मैं, थोड़ा सा configuration मुझे course में भी करनी पड़ेगी, और वो configuration ऐसे करके होगी, मैंने का, localhost 3000 से request आएगी, लेकिन हमारे case में 3000 से आएगी है न, हमारे case में कहां चल रहा है, हाँ 3000 पे चल रहा है, तो मैंने का, भाई, इस server पे request जो आएगी, वो localhost 3000 से आएगी, और उसमें credentials true होंगे, तो उसको रोकना है नहीं है आपने, उसको आपने बोलना है जाने दो, सभी है, अब देखते हैं, और कुछ रह तो नहीं किया हमारा अगी भी, console के मैंने clear किया, ठीक है, एक एक step करके हम चीज़ें करते जा रहे हैं, okay जी, sign in, अच्छा जी, finally हमारे पास यह सही चल चुका है, देख लेते हैं कि मेरे पास cookies क्या आ चुकी है या नहीं, यहाँ पर मैंने jaising खोला और मैंने देखा, तो cookies में मेरे पास token करके एक चीज़ आ चुकी है, और वो यह रहा, वो token, चलो जी, well done, हमने token generate कर लिया है, और हमने cookies में उसको save भी करवा दिया है, ठीक है, तो यह हमारे लिए बहुत एक खुशाइन बात है, एक अच्छी बात है, हमने एक milestone अचीफ कर लिया है, अच्छा, अब यह cookies में जो token है ना, यह मेरे पास save है, यह मेरे पास क्या है, यह token मेरे पास save है, अब यह token कितनी दिर में expire होगा, यहाँ पर लिखाव भी होगा, यह कब expire होगा, ठीक है, इसको मैंने खोला दुबारा से, cookies में दुबारा गया, यहाँ पर गया, तो आप, अच्छा, इसमें यह show नहीं कर रहा है, कि कब expire होगा, हलगे करना चाहिए उसको, ठीक है, अडे हाँ, यह रहा न, करतो रहा है, created on यह बता रहा है, कि 22 September 9.18 पीम पर यह create हुआ है, ठीक है, और यह expire ही भी बता रहा है, कि 23rd September को ही, 9.18 मिनट पर यह expire हो जाएगा है, यह क्या वक्वास है, अच्छा, सही है न, 24 गंटे बात का बता रहा है, 22 को बना है, 23 को expire होगा, हमने 24 गंटे का set किया था, ठीक है, cookies में हमने जो set किया था, time expire होने का, वो देख लेते हैं, इसको भी न, हम क्या कर देते हैं, 24 आवर का बना देते हैं, ताकि दोनों same-same हो जाए, ठीक है, मैंने का बाई, जो भी है, इसको multiply मजीद मार दो 24 से, ठीक है, तो one hour था, तो यह 24 hour हो गया, तो दोनों को हमने 24, 24 hour पे set कर दिया, ठीक हो गया जी, अब हमने कर दिया done, अब यह cookies तो मेरे पास store हो चुकी है, लेकिन अब इस cookies को मैं इस्तमाल कैसे करूँगा, इस cookies के जरीए मैं, चीजों को कैसे handle कर रहा हूँगा, कैसे देख रहा हूँगा, अच्छा, इसके लिए मुझे क्या करना होगा, मेरे पास जो secure APIs हैं, ठीक है, एक तो यह दोनों API हैं यह secure नहीं है, इसको जो बंदा login नहीं है, वो भी इसको इस्तमाल कर सकता है, इस वाले को, ठीक है, लेकिन मुझे क्या करना है, अब मुझे यहाँ पे, ठीक होगी है, तो हम जर आप देखते हैं, कि इसके लिए मुझे क्या करना होता है, इसके लिए मुझे लिखना पड़ता है, एक अदद authentication का middleware, ठीक है, और वो middleware, यहाँ पे पहले से मैंने लिखा वाए, उसको मैं यहीं से copy कर लेता हूँ, और जर आपको मैं line by line उसको explain कर देता हूँ, कि वो कैसे काम कर रहा हुता है, ठीक है, तो यहाँ पे मैंने आपके इसको क्या कर दिया, paste कर दिया, और अब आप देख रहे हैं, express के server में जो request आती है वो pipeline की तरह आती है, मिसाल के दौर पे कोई भी request आप करेंगे न, वो सबसे पहले login से match करेगा, इस से नहीं हुआ, तो sign up से करेगा, इस से नहीं हुआ, तो इस से match करेगा, ठीक है, अच्छा, जब मैं यहाँ पे लिखता हूँ न, app.use, तो हर request उससे हो के गुजरती है, उसको skip नहीं कर सकती, ठीक है, मिसाल के दौर पे users लिखा वा था, तो यहाँ match हो जाएगा, यहाँ से response चला जाएगा, वो आगे check नहीं करेगा, मिसाल के दौर पे बंदे ने login की request की न, तो वो login पहली दफा में ही match हो जाएगा, अगर sign up की request की, तो भी शुरू यहीं से करेगा वो, फिर sign up पे आएगा, sign up हीट हो जाएगा, यहाँ से response चला जाएगा, आगे गो check नहीं करेगा, तो इसका मतलब यह हो कि यह दोनो request वो क्या है, वो बगएर login हुआ वा बंदा भी यह कर सकता है, लेकिन यहाँ से pass नहीं हो सकता वो, जो बगएर login हुआ वा बंदा है वो यहाँ से आगे नहीं बढ़ सकता, यानि वो users तक वो पहुँच ही नहीं सकता, अच्छा इस function के अंदर मुझे करना क्या होता है, जारा यह भी देख लेते हैं, इस function के अंदर सबसे पहले मैंने क्या किया है, मैंने कहा भाई साहब, cookies में जो कुछ भी है उसको screen पे print करवा दो, अब यह cookies एक ऐसा storage है, कि once इसमें कोई चीज store हो जाती है न, तो जब भी मैं कोई API यहाँ से call करूंगा, तो वो क्या होगा, वो मेरे cookies में पहुँचेगा, जैसे मैं profile के जब जाता हूँ, request करता हूँ, तो यहाँ से जो API हिट होगी न, उसमें क्या होगा, उसमें cookies साथ में जाएंगे, और उस cookies को साथ में भेजने के लिए, मुझे क्या करना होता है, मुझे यह करना होता है, उसमें credentials true लगाना होता है, तो मैं जाता हूँ जब प्रोफाइल वाले पेज़ पे, और वहाँ पे मैं जाके credentials true लगा देता हूँ, ठीक है, यह मेरा है request, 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 अच्छा, comma, configuration, मैंने कहा के with credentials, or true, ठीक है, with credentials मैंने कहा के true, तो अब यह क्या करेगा, अब यह request जब जाएगी, तो जो भी कुछ, https only cookies में होगा न, उसको यह request साथ में लेकर जाएगी, ठीक है, तो मैं यहाँ पे आके इसको, अब refresh करूँगा न, तो यह साथ में गया होगा, जो https only cookies हैं वो साथ में गई होगी, हुआ होगा, ठीक है, अच्छा, request.cookies undefined मिल रहा है, यह क्या बखवास है जार, जब आए मैं दोबारा से इसको refresh करता हूँ, इस page को, request.cookies undefined क्यों मिल रहा है वई, line number 175 में मुझे cookies में data क्यों नहीं मिल रहा, मैं, सब कुछ तो सही है, एक दफ़ा ज़रा मैं profile के page को देख लेता हूँ, मैंने ये credential सही लगाया ना, लगाया तो सही है बिल्कुल, with credential भी सही लगाया, देख लेते हैं एक दफ़ाइस पे हाथ रखे, exios को सबसे पहले देना होता है, string में url और comma डाल की config, बिल्कुल सही है, इसमें तो कोई मसला नहीं है, well मैं काम करता हूँ, मेरे server में ये जो नीचे वाला काम है न, ये सारा का सारा मैं क्या कर दता हूँ, comment कर दता हूँ और मैं just क्या get करता हूँ request.cookies, मैं गेस्ट करने की कोशिश करता हूँ request.cookies cookies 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 request.cookies undefined cookies हैं तो सही जारी क्यों नहीं है यार एक मिनट मैं अजर इस code में देखता हूँ मैंने इसमें क्या किया हूँ इसमें भी नशर प्रोफाइल का पेज बनाया वही होगा जार इस code में front end पर जाता हूँ मैं मैं कहता हूँ SRC में जाओ components में जाओ और profile के पेज में जाओ और प्रोफाइल के पेज में JSX में जाओ अच्छा नहीं किसमें प्रोफाइल पे नहीं बनाया वहाँ किसमें बनाया वहाँ कॉंटेक्स्ट में बनाया वहाँ सही है बिल्कुल सेम इसी तरह किया हुआ क्रिदेंशल्स ट्रू गेट की रिक्वेस्ट है क्रिदेंशल्स ट्रू है यह अचानक जो चीजने बंद हो जाती है नहीं चलते चलते यह बड़ी यजीब सी बात है किसी एक में तो मुझे मिले रहा है कुकीज में ली नीरी पता नहीं क्या वज़ा हुई है कि काम करता हूँ कुकीज को डिलीट करके दुबारा से लॉग इन करता हूँ इसको रिमॉव किया मैंने सारी कुकीज गायब कर दी मैंने यूर कनेक्शनिस साइड इस नोट सिक्यूर यू शूद एंटर एनी सेंसेटिव डेटा दिस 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 और मैंने गा भाई दुबारा से हम करेंगे लॉग इन अब मैं आया मैं अधर लॉग इन किया मैंने यहां पर कुकीज दुबारा आ जानी चाहिए ठीक है कुकीज दुबारा से आ गई है यहां पर और अब मैं प्रोफाइल पर जब क्लिक करता हूँ तो इसकी जो रिक्वेस्ट गई है सर्वर पर उसमें कुकीज साथ में जानी चाहिए थी उड़े मिल गया कुकीज भाई पता नहीं क्या हुआ था पहले क्यों नहीं हा रहा था या हलाग के कोड में मैंने कुछ भी चेंज नहीं किया मैंने जिस लॉग आउट करके लॉग इन किया तो यह कुकीज मुझे मिलना शुरू हो गई वाव वाव क्या बात है जी फाइनली अच्छा मैंने का भई अगर इफ कुकीज अगर मैंने का रिक्वेस्ट डॉट कीज डॉट टोकन जो है अगर वो मौजूद नहीं है जी दोस्त जी कुछ पूछ ने दोस्ता यह क्या होता है जो भी कुकीज मौजूद है ब्रावजर के अंदर जो अभी अट डिफाइन आ रहा है यह मिल गया है मुझे कुकीज यह रहा ओडे यार यह तो वाकी में यह तो वह वाला टोकन है जहां पर जेनरेट हुआ है यह तो अभी भी अंडिफाइन आ रहा है इसा क्यों हो रहा है एक काम करता हूँ इसको इसको मैं थोड़े डिफरेंट तरीने से चलाता हूँ इसकी बार एक ज्यॉस को थोड़े डिफरेंट तरीने से चलाता हूँ इसकी बार इसकी बार प्थरेंट चलाता हूँ खड्वड़ू है उर्ल और method get सभी है मैंने यहां पर भी शायद इसी तरह ही चलाया हुआ था यहां पर भी मैंने इसी तरह चलाया हुआ URL और ऐसे करके चलाया हुआ तो ऐसे करके इसको चला के देखते है में भी वो जो पहले हम dot get करके कर रहे था ना उसमें वो सभी तरह से उसको समझ ना रहा हुआ तो let's see कि अभी ऐसे करने से कोई फर्क पड़ता है या यार अजीब सी बात हो गई है कुछ किसी को कुछ आइडिया है कि ऐसा क्यों हो रहा है अच्छा है तो कोई छोटी सी मिस्टेक कोई छोटी सी मिस्टेक है यह जिसकी वज़े से यह चल ले ना यहां पर भी लगा दिया मैंने सब कुछ तो कर दिया छोड़ा किया है मैंने काम करता हूँ अपने सर्वर का कोड ना इस वहले कोड से मैच करता हूँ अपने सर्वर का पूरा कोड में मैच करता हूँ कि मैंने क्या गलत किया Okay cookie parser नहीं लगाया वह मैंने यार जबी तो मैं बोलूं क्या चक्कर है cookie parser हमें लगाना पड़ता है जैसे body parser होता है न जैसे यह express.json करके मैंने लगाया वह ऐसी मुझे cookie parser लगाना पड़ता है ठीक है cookie parser को मुझे install भी करना पड़ता है शायद इसको मुझे इंस्टॉल भी करना पड़ता है असल मैं बड़े दिन बाद ये वाला कोड लिख रहा हूं मैं तो मैं भूल भाल गया हूं सब कुछ इसलिए मुझे देखना पड़ रहा है काफी असल मैं ये वाला जो login और sign up का कोड होता है ये एक ही बार लिखा जाता है अब फिर ये पूरी application में वो 6 महिने भी application पर अगर आप काम कर रहे हैं तो ये login sign up का कोड सिर्फ शुरू में एक बार लिखते हैं अब उसके बाद पूरे 6 महिने इसको देखना भी नहीं होता आप में तो ये cookie parser को जरा मैं install कर लेता हूँ यही वजाए कि ये वाली चीज़े न भूल जाता है बंदा जयान से निकल जाती है नपीम आई cookie parser ठीक हो गया जी इस cookie parser ने रुलाया हमें इतना बता हो जरा hopefully अब हम सब कुछ ठीक कर चुके हैं ओके नाओ request.cookies में मुझे cookies मिलना शुरू हो गई है थैंक गॉड खैर मुबारक और सार खैर मुबारक अच्छा तो मैंने सबसे पहले क्या बोला मैंने का भाई साहब अगर request.cookies.token ना अगर नहीं हो तो आप वहीं से उसको बोलो के भाई चलो भाई भाई शाबश वापिस जाओ 401 अन आथेंटिकेड़ और इसमें message भी मैंने साथ में लिखके भेजा मैंने का के भाई क्या करोगे आप आप include https only credentials मैंने का के भाई आप क्या करो आप यह http only credentials आप सारी request के साथ लगा के भेजना आपके लिए जरूरी है और यहीं से मैंने इसको वापिस भगा दिया अच्छा अब अगर उसके पास token मिल जाता है तो token मिलने की सूरत में मैं token को verify करूंगा token को मैं verify कैसे करूंगा सबसे पहले तो बोलूँगा jwt.verify सब को मैं open कर लेता हूँ वापिस से मैं बोलूँगा jwt.verify उसमें जो बंदे के पास से token मिला है वो रखूंगा और कॉमा डालके मैं secret रखूंगा जो मैंने secret token जिससे sign किया था ना मैंने रखा था secret रख दिया फिर मैंने का function अब यह function जो है ना इसमें या तो error मिलेगा मुझे या तो decoded data मिलेगा decoded data का मतलब क्या है कि जो भी कुछ मैंने sign करते वे उसमें रखवाया था ना जैसे यह login पर जब मैं वापस आता हूँ जो कुछ मैंने यहाँ पर sign करते वे रखवाया था ना यह सब मुझे वापस मिलेगा कहा गया वो यह रहा यह मैंने क्या क्या रखवाया है इमेल रखवाया है इसमें underscore ID भी रखवा देता हूँ ठीक है underscore ID में क्या रखवा देता हूँ body dot नई body dot underscore ID होगा data dot underscore ID होगा यहाँ पर भी data dot होगा ठीक है क्या किया मैंने यह गडबडगर दी कोई सभी है मैंने का ID रखवा दो email रखवा दो यह सारी चीज़ें इसमें रखवाई है मैंने sign करते वे और भी चीज़ें रखवा सकता हूँ बंदेगा ठीक है लेकिन फिलाल अभी मेरे खवाई रखने की जूरूत नहीं है तो ID और email दो चीज़ें मैंने यहाँ पर रखवाई थी sign करते हैं मैं वापस बंद कर देता हूँ तो यही वो चीज़ें जो रखवाई थी मैंने का if not error if not error है अगर तो क्या करो issue date को check करो कि वो date.now से छोटा तो नहीं हो गया ठीक है तो अच्छा अगर जो है वो क्या होता है कि मैं यह देखता हूँ कि भाई अगर क्या हो गया जो difference है वो बड़ा है अगर किस से 30 तीन लाग seconds से बड़ा है तीन लाग milliseconds actually है तो expire after five minutes क्या किया किया गया अच्छा issue date को मैंने convert किया millisecond में convert किया ठीक हो गया date.now मैंने निकाला कि अभी system में time क्या हो रहा है और फिर दोनों का difference निकाला मैंने का date.now minus issue date issue date जाए चोटा होगा date.now बड़ा होगा अभी जो date ज्यादा हो चुका है अच्छा आप okay okay अगर difference जो है यह बड़ा हो चुका हो इस से मतलब 300,000 seconds है तो इसका मतलब है कि यह पांच minute पुराना हो चुका है token तो इस point पे भी मैं expire करवा है करवा सकता हूं इस token को ठीक है तो मैं बोलूँगा 401 token expired तो मैंने का बड़ा पांच minute का time है expire होनेगा तो आपने देखा तीन ऐसे points है जहां पे token expire हो सकता है number 1 cookie expire हो जाए तो cookie गाइब हो जाती है automatically जहां पे cookie का expiry time है वो गुजर जाए तो cookie automatically storage से गाइब हो जाती है लेकिन मैं यहां पे भी चेक करवा सकता हूं अच्छा otherwise मैं क्या करूंगा नया token issue कर दूंगा इसको हर request पे एक नया token issue कर सकता हूं मैं इसको अगर मैं चाहूं तो ठीक है लेकिन नया token issue कर देंगे अगले 24 गंटे का Facebook असल में यही करता है Facebook क्या करता है अगर आप continuously तीन चार दिन फेस्बुक ना खोले न और फिर आप अगर खोलते है तो फिर आप से वह login करने के लिए कहता है ठीक है कोई certain duration है शायद वो एक हफता है पता नहीं आप लगा सकते हैं लेकिन मैं यहां पर क्या करता हूँ वो logic मैं यहां पर नहीं लगाता हूँ फिलाल के लिए यह logic मैं यहां से हटा सकता हूँ अगर मैं चाहूँ तो और मैं वो भी कर सकता हूँ मेरी तो बंद होती नहीं है Facebook का नहीं आप continuously use करते होंगे न उसको अगर 2-4 दिन उसको use ना करें न फिर बंद हो जाती है वो यह मैं इस वज़े से बता सकता हूँ कि मेरे पास जब कोई बंदा मुझे दुबारा लिंक भेजता है Facebook का मैं फिर क्लिक करता हूँ फिर कहता है लॉग इन करो ठीक है तो वो लॉग आउट होता है क्योंके मैं Safari प्राउदर को कभी नहीं खोलता हूँ ठीक है वो भी अंगर से बहुता हूँ असल में वो डायरेक्ट डीप लिंक जो है एप में खुलना चाहिए लेकिन वो मैंने सैटिंग नहीं की भी इसलिए वो मेरे पास सफारी वो बाइदवे डायरेक्ट वो फेस्बुक की एप में खुला जा सकता है उसको ठीक है तो मैंने उसको बोला कि भाई अगर यह ओगय क्या है वो भी जरा मुझे पता होना चाहिए डिकोडेट डेटा डिकोडेट डेटा ठीक है यह पूरा का पूरा डिकोडेट डेटा जो है मुझे वापिस में क्या मिल रहा है वो जरा मैं देख लेता हूँ अच्छा मैं क्या करता हूँ यहां से कुकीज को रिमूफ कर देत नहीं है, यहां से मैं उड़ा चुका हूँ, मैंने खुद उड़ाया है इसको यहां से, ठीक हो गया, अच्छा, अब जब मैं रिक्वेस्ट भेजूँगा, किसी की प्रोफाइल की, यह एक्स, यहां पे, इस जगह पे, ना सिर्फ वो टोकन मिलेगा, जो मेरे पास मौझूद है, बलके वो टोकन पूरा डिकोड होके न, वापस से वो डेटा मिलेगा, जो मैंने रख के साइन किया था, उसको, तो मैं जाता हूँ, प्रोफाइल पे क्लिक करता हूँ, अच्छा, प्रोफाइल पे अभी भाईद अभे, एरर आ रहा है, लेकिन वो इसा लिखा है, जिसकी वज़से वो error आ रहा है, वो भी हम उसको सही कर देते हैं, तो मैं यहाँ पर just क्या करता हूँ, मैं यहाँ पर बोलता हूँ कि अगर expiry time है अगर वो cross हो चुका है, जो expiry मैंने रखा था, अगर वो cross हो चुका है, तो बस आप फिर उसको मना कर दो, ठ seconds में मुझे यह data मिल जाएगा, अबर divide क्यों नहीं हो रहा, अच्छा, sign उल्टा लगागा, यह all against में जा रहे है, ठीक है, यह मुझे issue date with कुछ भी नहीं चाहिए, यह कुछ भी नहीं चाहिए मुझे, मैंने का कि भाई, अगर जो आपका न, यह decoded data, dot exp अगर हो गया हो, sorry, छोटा हो गया हो न, time गुजरेगा तो पीछे जाएगा, ठीक है, expiry date अगर छोटा हो गया हो, अभी का जो time है, वो बड़ा हो गया हो, now date, सही है, तो आप क्या बोल दो, कि token expire हो चुका है, otherwise क्या करो अब, otherwise उसको जाने दो, बिल्कुल okay है, वो set है, ठीक है, ऐसे case में क्य होगा, token renew नहीं होगा, कभी भी, जब एक बर login करेंगे, उसी वक्त जो 24 गंटे का दिया, वो fix रहेगा, और वो 24 गंटे में हर हाल में, वो expire होगा, ठीक है, लेकिन यहाँ पर यह चेक लगा सकते हैं, अगर चाहें तो, कि भाई, अगर पांच मिनट रहेगा है, expire होने में, अब नेया token issue कर दो, ठीक है, अच्छा, तो यह मैं नेया token जो यहाँ पर issue करता था, उसको मैं हटा रहा हूँ, खतम कर रहा हूँ, अच्छा, अब मैंने यहाँ पर क्या बोला, मैंने यहाँ पर बोला, कि भाई, request.body. जो token है, इसमें क्या रखवा दो, पूरा का पूरा decoded data ठीक है, ताकि मैं आगे किसी भी API, जैसे users में पहुंचता है, यहाँ पर मैं, अगर यहाँ पर मैं बोलूँ, कि भाई, क्या, request.body.token, तो मुझे token के अंदर पूरा का पूरा यह decoded data मिले, यानि dot underscore ID वगरा सब को जो जो आती है, वो सब मिले मुझे यहाँ पर, ठीक है, तो इतनी भी request होगी न, वो इसमें से हो के गुजरेगी, अचा, अब जो मैं users पर आके यह ID लेता था, ठीक है, user पर आके जो मैं ID लेता था, अब मुझे वो ID लेने की भी ज़रूत नहीं है, अब यहाँ पर मैं क्या लिखूँगा, इस जगह पर, इस जगह पर मैं body.token.underscoreID, ठीक है, अब मैं यह लिखूँगा, अब मुझे वहाँ से ID भेजने की ज़रूत नहीं है, अब यह बात जानता है कि भाई, किसकी जो है न, यह, sorry बलके इसका नाम भी profile होना चाहिए न, user के लिखा है, यह profile, तो profile जो भी get करेगा, उसकी अपनी profile get होगी, क्योंक की ज़रूत नहीं है, मैं ज़स profile लिखूँगा, तो वो देखेगा और खुदी उठागे लेकर आएगा, बहाँ से वो, अब क्या हो गया भी, अच्छा, server secret जो है, वो तो server secret नहीं है न, सिर्फ secret था, कहा गया वो, server, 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 secret, server secret कहां से आगया है, लाइन नंबर, लाइन नंबर, लाइन नंबर, लाइन नंबर 205, 205, लाइन नंबर 205 में server secret कहां है, एक काम करते हैं, इसको control F कर लेता है, कहीं भी निखा भा, क्या इसकी पुरानी याददाश्ट आ रही है, क्या हो रहा है, बता नहीं क्यों error दे रही है, प्रोफाइल साही तो है, सब कुछ तो ठीक है, get profile के request है, और यहाँ पर ऐसे करके मुझे भिलना है, यह error क्यों आ जा रहा है, इसकी उपर, request.body.token में रखवाया, और next call कर लिया, प्रोफाइल, प्रोफाइल, localhost 5000 slash profile, get की request है, प्रोफाइल पे जा रही है, get की request है, प्रोफाइल की spelling सही है, प्रोफाइल यहां पर मैंने ऐसा क्या कर दिया, इसके साथ, decoded data तक तो यह आ रहा है, decoded data तक तो यह पहुच रहा है, उसके बाद यह है, उसके बाद इफ है, 401 नहीं हो रहा, ठीक है, यहां पर मैं console लगा लेता हूँ, कि यहां तक यह पहुच रहा है, यह नहीं पहुच रहा है, ठीक है, token approved, ऐसे करके मैंने लिख दिया, कि अगर expiry छोटा होजाए, और data ना बढ़ा होजाए, token approved लिखा वाना चाहिए, यहां पर, token approved तक भी यह पहुच रहा है, token approved के बाद यह next call कर रहा है, next से यह फिर अगले वाले में चला जाता है, users profile, अच्छा profile में अब मुझे यह बात, यहां पर क्या वाकई मिल रही है या नहीं मिल रही है, इसको दरा देख लेते हैं, console करके, क्या क्या मिल रहा है, यहां पर दरा देख लेते हैं, okay got it, इसको मैंने small t में रखवाना था, यहां ने बड़े t में रखवा दिया था, जबी तो नहीं चल रहा था, यहां पर मैंने capital t किया था, और यहां पर मैं get कर रहा था, small t से, ठी हो गया, यही वाला issue था, सही हो गया, बिल्कुल site चल गया, ठीक है, यह token में मुझे यह सब कुछ मिल रहा है, तो the problem वास कि, मैंने यहां पर capital t लिख दिया था गलती से, small t यहां पर लिखना था मुझे, अच्छा तो आब आप note करें, सबसे जरूरी बात यह है, note करने वाली, कि अब हमारे पास क्या है, बंदा login है, जब मैं refresh करता हूँ, तो बंदा login होता है, यह देखें, बंदा login है, तो इसको profile दिख रही है, यहां से अगर मैं cookies को उड़ा देता हूँ, तो इसको profile दिखना बंद हो जाएगी, अब मैं refresh करूँगा, नहीं आएगी profile यह, ठीक है, 401 लिखा वा रहा है, profile नहीं आ रही, अब मैं login करूँगा ना, जब यहां पे जाके दुबारा, login कर दिया मैंने, अब मैं profile में जाऊँगा, तो मुझे profile मेरी दिखना शुरू हो जाएगी, अच्छा अब यह profile जो है, वो कहां पे होनी चाहिए, यह profile इस page पे नहीं होनी चाहिए, यह profile तो मेरी context में होनी चाहिए, ना क्यूंकि सब जगा मुझे required हैं, ठीक है, तो यह काम मैं, जो API call करता हूँ, यह profile वाली, यह मैं actual में अब कहां पे करूँगा, यह मैं कहीं पे भी करूँ, लेकिन मुझे क्या करना पड़ेगा, यह profile जो है, वो state के data में save करवाना पड़ेगा, state variable में मुझे इसको save करवाना पड़ेगा, ठीक है, जो local variable में save कराता हूँ, तो सबसे पहले मैं क्या करता हूँ, चला जाता हूँ, अपने पास dispatch के अंदर देख लेते हैं, कि login करने के लिए कुछ मैंने बना रखा है के नी बना रखा, अगर बनाया वह है तो उसी के अंदर इसको हम, ठीक है, यूजर लॉगिन के अंदर, action.payload में पूरा का पूरा मुझे data देना होता है, तो मैंने का user login कॉल करो dispatch में, sorry, एक मिनट, इस से पहले मैंने एक काम और करना है, एक काम और मैंने ये करना है, कि मैंने वो लगाना है, मैंने ये लगाना है, कि जब तक बंदर login नहीं होता ना, ये सारी चीज़न उसको दिखे ही ना, सबसे पहले तो मुझे ये काम करना है, ठीक है, सबसे पहले मुझे ये काम करना है, अच्छा, तो ये कैसे होगा, कैसे होगा, कैसे होगा, हाँ, मुझे reducer, ये जो असल मैं API काल करता हूँ ना, मुझे यहाँ पर करनी ही नहीं है, ये गलत मैंने यहाँ पर काल कर दी है, ये मुझे काल करनी होगी, वहाँ पर, जैसे मैंने इस app के अंदर भी, अगर आप गौर करें ना, तो मैंने API कहाँ पर काल की विए है, मैंने API call की भी है उसमें frontend src और यह context context के अंदर जो है ना मैंने इस API को call किया हुए आप note करने है यहाँ पर context के अंदर मैंने इस API को call किया हुए और context के अंदर API कॉल करने के बाद मैंने क्या किया हुए यहाँ पर इसको रखवाया हुए ठीक है provider के अंदर और यह पूरा का पूरा use effect मैं क्या कर देता हूँ यहां से उड़ा देता हूँ और मैं वहां जा के paste करता हूँ जो मेरा context बनावा है क्योंकि मुझे sl में जो वो data है न वो रखना ही कहां पर है वो रखना ही मुझे वहां पर है जहां पर मेरे पास जोने वो है यह पूरा का पूरा use effect उठाके मैं यहां पर लेकर आगे हूँ ठीक है ऐसी किया वहां मैंने वहां पर भी ओके use effect यहां पर require नहीं हुआ वहां इसलिए यह मुझे error दे रहा है ठीक है use effect यहां पर मैंने सबसे पहले require किया ओके और अब मैंने क्या करना है यह user जो है इसके अंदर इसको set करवा देना है यह set data कहां से आया ओके गॉडड़ यह इसका set data है हाँ बस यह set data भी मुझे फिर यह चाहिए होगा न ऐसा वाला यूज स्टेट भी उपर मुझे require करना हुआ है ठीक हो गया जनाब और अब मैंने क्या करना है यह profile की जगा मैंने करना है set data और मैं कहूंगा कि भाई यह data जो है क्या होगा इसमें पूरा का पूरा data होगा जो पुराना मौजूद है और उसके बाद मैं क्या बोलूँगा कि user equals to करके ना मुझे यह बजीज चाहिए जो मेरे पास अभी आई है ना response में data जो आया है मुझे यहाँ पर यह बला चाहिए तो हर दफा क्या होगा जैसे ही बंदा एप open करेगा ना यह उसको खोल के और उसके अंदर से data ला के और यहाँ पर रखवा के set कर देगा बल्कुरी तो देखते हैं के वाकई अब ऐसा होता या नहीं होता exeos भी यहाँ पर require नहीं होगा न exeos भी यहाँ पर मुझे import exeos from exeos अब क्या problem data तो आ गया लेकिन वो अच्छा infinity चल गया है actually infinitely वो चलता ही चला जा रहा है यहाँ पर मैंने कोई mistake की है जिसकी वजह से ऐसा हो रहा है ही रहा है यह context में पूरा का पूरा यही से उठा लेता हूँ, context में पूरा का पूरा यही से उठा लेता हूँ, बात ही खत्म, यह context के अंदर कोई अगर code में mistake होती है तो फिर वो problem कर रहा होता है, तो यह हमारा kind of boilerplate code है, जिसमें method get है, slash profile है, credential true है, सब कुछ वो ही है, जो मैंने यहाँ पर लिखा हूँ, तो इसको मैंने as it is पूरा का पूरा context के उठा लिया, ठीक है, मैंने का भी response जो status अगर आता है, हमारा 200, तो क्या करो, set data कर दो, previous जो था उसको previous रहने दो, और आप क्या करो, उसके बाद login status जो वो true करवा दो सबसे पहले, ठीक है, यहाँ पर मैंने दो ची data नहीं रखवाया, data भी रखवाया देता है, कौन सी बड़ी बात है, user पूरा यूजर भी रखवाया, क्योंकि मेरे पास तो user भी आता है, मैंने का user पूरा पकड़ो यहाँ पर, और क्या करो, यह response.data.user, response.data होगा, पूरा पूरा data होगा, साही है, तो मैंने क्या करवा दिया, दोनों को populate, user को भी populate करवा दिया, और login status को भी populate करवा दिया, page load होती, global context imported as, global context was not found, कहां पर यह आया है problem, index.jsx में आया है, असल में मैंने context का code change किया है, तो जहां जहां पर मैंने इसको import किया था, मुझे वहाँ वहाँ पर भी code को change करना पड़ेगा, global state, set global state, ऐसे करके मैंने यूज किया है अपने आपने इसको, अच्छा, अगर ऐसे करेंगे, फिर तो पूरा का पूरा code ही change करना पड़ेगा, मुझे, इसका मतलब है, मैं ऐसे नहीं कर सकता है इसको, इसका क्या क्या जाए पर, एक कांग रखेंगा, इसको मैं वापस बनाता हूँ, जो यह पहले था, और हम किसी ऐसी जगह पर API कॉल कर लेते हैं जो सबसे पहले चलता हूँ, अब ही तो मैं है वापस खतम कर दा है, यूज कोंटेक्स वली जो सबसे पहले चलता हूँ, तो मिसाल के तोरप हमारा जो app.js है न हो सबसे पहले चलता है, टिक है, app.jsx हमारा ये लाजमी चलता है और सबसे पहले चलता है तो मैं काम करता हूँ ये पूरा का पूरा ये use effect है ना हमारा वो मैं कहा ले आता हूँ वो मैं यहाँ पे लेकर आ जाता हूँ ठीक है क्योंकि मुझे शुरू में ये काम करवाना है जो भी काम हो रहा है ये मुझे शुरू में करवाना है तो मैंने use effect कहा पे करवा दी है app.js में app.js तो जाहर है पहले सबसे पहले चले गई चलेगा इसके लावा कोई option नहीं है यहाँ ऐसा हो नहीं सकता कि कभी वो ना चले तो यहाँ पे मुझे क्या करवाना पड़ेगा import use effect from react ठीक है complication से बचने के लिए मैंने ये असान तरीका कर लिए कि हम app.js में ये काम करवा लेते हैं क्योंकि app.js तो शुरू में चलता ही चलता है लाजमी चलता है ठीक है जी अब जो मैं यहाँ पे पर करवाता था न रए लॉग इन में किया है मैंने चेंच को अब के लिए है app.js के अंदर मैंने इसको, ओ सारी, इसको तो इंपोर्ट करना था न मैंने, ठीक है, use context जो है वो यहीं से हो जाएगा, context, यह मैंने क्या सही पकड़ागा है, context, सही है, यह पाद भी मैंने सही कि रोकिए, अच्छा, अब मैंने यहाँ पर जो करता था, मैं, set करता था, context को, वो अब मैं कैसे set करूँगा इसको, वो मैं ऐसे करके set करूँगा, ठीक है, यह global, यह context हमारा है, use context, इसमे एरर क्यों हा रहा है भाई देगा, double double कर दीए क्या है मैंने इसको, यूज़ एफेक्ट के अंदर कर दिया है, मैंने इसको by mistake, यह यूज़ एफेक्ट के अंदर नहीं होता, यह यहाँ होता है, लेकर हो पता नहीं क्यों एरर आ रहा है, आज एरर बहुत ज्यादा आ रहे हैं, आर पता नहीं क्या वज़ए, पता नहीं शायद मेरा माइन उस जिस तरह से अज एक्टिव नहीं है, जिस तरह से होना चाहिए, क्लास बढ़ाने के लिए, अच्छा, एक्जियॉस में क्या मसला है, अच्छा, एक्जियॉस भी आनी हुआ, इंपोर्ट एक्जियॉस फ्रॉम, असल में अब हम आइस्ता इस्ता जो है ना, एडवांस लिएम गार कोड बेस बड़ा हो जाता है, तो पहले थो चोटा-छोटा सा कोड होता था, 2-4-10-12 lain हो गई, अब जायर है हमारा कोड बेस भी बड़ा होता जा रहा है, तो थोड़ा सा मेहनत जार है उसमें ज्यादा लगती है, उस कोड को समझने में, इन चीजों में प्रोफाइल लिखके और क्रिडेंशल के साथ और वहाँ से जो भी कुछ आता है आपके पास आपने वो क्या करवा देना है आपने वो यहाँ पर सेट करवा देना है dispatch ठीक है क्या था dispatch में user login था या user logout था देख ले था reducer में user login था और एक user logout भी है ठीक है मैंने का user login और comma डालके ना मैंने पूरा का पूरा response.data इसमें भेज दिया कि यूजर login हो गया है और उसका data ये रहा आपके पास ठीक हो गया है अगर catch में कुछ आता है कुछ error ऐसा आजाता है यहां पर by the way ना मुझे एक चीज और भी देखनी होती है response.status का code भी देखना होता है response.status भी 200 होना चाहिए तो भी तो मुझे पता चलेगा कि अच्छा भाई मेरा code successful है otherwise क्या होता है कि आपका code आप समझते हैं कि failure नहीं ठीक है जैसे response.data है इसी तरह यहां पर क्या आ रहा होता है response. वो भी आ रहा होता है मैंने का if response.status equals equals 200 अगर है तो आप क्या करोगे तो आप console.log करोगे response.data सही आया है यह क्या होग bracket मैंने आगे पीछे कर भी आप सही हुआ ही तो response.data सही है और फिर आप करोगे कि भाई user क्या हुआ हुआ है user login हुआ हुआ है else में आप क्या करोगे आप बोलोगे dispatch user logout user logout कर दोगे अगर 200 के लावा कुछ भी है 400 है, 401 है, 500 है तो आप user को आप logout बोलोगे कि भाई user logout है और अगर catch में हिट होता है या तो भी आप बोलोगे कि user logout है logout में हम क्या करते है हम करवा देते हैं बंदे को बिल्कुली out जैसे reducer में आप जाके देखें user को हम करवा देते हैं null अच्छा एक चीज़ा हमने और भी नहीं रखी अपने context में जो हमें रखनी चाहिए थी login status हमने नहीं रखा न login status भी हमें रखना चाहिए context में जाता हूँ मैं और मैं यहाँ पर बोलता हूँ के भाई login status ठीक है या is login बोल दें इसको तो शायद ज्यादा बहतर रहेगा is login ठीक है तो इसको मैं शुरू में रख देता हूँ false के भाई बन्दा जो शुरू में क्या है वो is login बलके null रख देता हूँ शुरू में is login जो बन्दे का वो null है शुरू में true false कुछ भी नहीं है क्योंग शुरू में हो सकता है false भी हो true में हो सकता true भी हो यह पता नहीं होता बन्दा login है या नहीं है इन दोनों reducers में मैं ये बताऊंगा कि भाई user और user login ये दोनों का status क्या होगा ये बताऊंगा मैं आपर ठीक है मैं चला जाता हूँ reducer के अंदर मैंने का user जब login होगा तो user के अंदर ये payload आजाना चाहिए और जो is login के अंदर आजाना चाहिए true ठीक है ऐसे हो जाना चाहिए user logout जब हो तो user भी null हो जाए और is login जो हो जाए वो false हो जाए इस login पर भी मैं बहुत सारे checks लगागे ना बहुत सारे काम करना होगा तो ये मैंने कर लिया काफी महनत करने के बाद मैंने अच्छी सी exciting मना ली के app.jsx के अंदर मैंने API कॉल कर वा ली एप लोड होती ही और उसमें मैंने ये decide कर वा ली है शुरू में के बंदा login है या logout है और वो तमाम का तमाम स्टेटस मैंने अपने context API में store करवा दिया अपने app के context में वो बात save करवा दी के बंदा इस वक्त login है या logout है अगर login है तो तमाम का तमाम user का data भी उसके अंदर मैंने रखवा दिया अच्छा अब क्या होना चाहिए अब ये होना चाहिए ये बाइद करवाता हूँ ठीक है अब मैं गया login पर और यहां से मैंने login का बटन दबाया ठीक है login का बटन दबाया login हो गया profile पर गया profile दिस्प्लेई क्यों नहीं हो रही है वाइद इस नोट गदिंग दिस्प्लेई response आ रहा है लेकिन वो display नहीं हो रही है यहां पर भी display नहीं हो रहा है क्या बक्वास है रही है अच्छा खेर हमें काम करता है ना यह state से जो ना ओ गॉड़िट गॉड़िट इड़िट यह क्यों नहीं हो रहा अब तो हम यह user का जो profile का data है वो तो global state में करवाते है न हमने यहां पर print कैसे किया हुए गलत print किया हुए हमने ठीक है यहां पर हमने print किया हुए इस वाले से इसमें तो कुछ है ही नहीं है अब तो global state के अंदर है सब कुछ तो मैं यहां पर बोलूँगा state.user. करके ना सही है मैं बोलूँगा state state.user और ऐसे करके होगा ठीक है अब आएगा ना यहां पर लिखा हुए स्क्रीन पर कोई है यहां पर यहां नहीं है अच्छा अभी भी आ नहीं रहा बाई तो मैं काम करता हूँ यहां पर क्या करता हूँ console.log करवा लेता हूँ किसको के state में है क्या इस वक्त पता तो चले हमें हमने तो रखवा दिया लेकिन वह वाक़ी उसमें गया है के नहीं गया यह हमें पता नहीं चल रहा अच्छा state के अंदर is login जो है वो नल है और user जो है वो empty object है ऐसा क्यों भला अगर मैं state को यहां पर stringify करके print करवा दूँ तो मुझे बहुत अच्छे से idea हो जाएगा के state में क्या है इस वक्त मैंने का के json.stringify ठीक है state में जो कुछ भी है मैंने का भई आप उसको print करो screen की अपर ना अच्छा यह मैंने screen पर print किया हुआ है अब मैं जाता हूँ जारा login में और login पर मैं sign in करके ना वापस से इस पर profile पर आता हूँ तो यहां पर आ जाता है data लेकिन खुद से क्यों नहीं आता है यहां पर तो खुद से आना चाहिए data क्योंकि app.js जैसे ही चलता है मैं इसमें data रखवा देता हूँ खुद से data इसमें आ जाना से यह ऐसा क्यों नहीं हो रहा है यहां पर खुद से data क्यों नहीं आ रहा है इसका मतलब है app.js में मैंने कोई mistake किये यहां पर API कॉल किये मैंने यहां पर कोई mistake किये response तो यहां पर दिख रहा है dispatch भी हो रहा है login user login response.data अच्छा response.data में मुझे यह मिलता है ना सही है यह हो रहा है dispatch यह भी dispatch सही हो रहा है और get profile यहां से call भी हो रही है तो यह global state में मेरे जाएके save क्यों नहीं हो रहा है इसको save हो जाना चाहिए ज़रूरी save हो जाना चाहिए user login user action.payload ओके got it got it got it यह मैंने एक गडबड की है मैंने एक गडबड मैंने यह की है कि dispatch को इस तरह से call नहीं किया जाता जैसे मैंने किया है dispatch को call करने है जो फ्रॉपर तरी आज मेरा दिमाग शायद उस तरह से हाजर नहीं है यह इसको call किया जाता है ऐसे ठीक है ऐसे करें और इसमें क्या लिखा जाता है इसमें ऐसे टाइप लिखा जाता है और टाइप के बाद जो हो ऐसे पे लोड लिखा जाता है यह हम लास्ट तो हम करके देख चुके है यह बाकी जगाओ पर हमने इसी तरह किया है जो dispatch हमने किया था लॉग-इन के पेच पर हमने यह काम पहले कर चुके हैं देखते हैं ऐसे ही किया है यह देखो न हमने इसी तरह किया हुआ है तो मैं dispatch तरीके गलत तरीके से dispatch कर रहा था इसलिए वो global storage में जाके save नहीं हो रहा था ठीक है अब जब मैं refresh करूंगा तो यह automatic देखो उपर इंजमाम मलिक लिखावा आ जाता है यह मैं इसको अटा देता हूँ इसकी अब मुझे जरूद नहीं है यह बिलावजा मैंने रखवा दिया ठीक है तो अब अब मैं इसको refresh करूंगा तो यह मुझे कुछ भी नहीं दे रहा है यह लेकिन इसको क्या हो गया इसको क्या हो गया 401 यह unlimited चलना शुरू हो गया लाइन नमर 49 लाइन नमर 49 ऐसा क्यों हो गया ऐसा क्यों हो रहा है यह unlimited क्यों चलना शुरू हो जा रहा है भाई app.js में ऐसा तो इसमें कुछ भी नहीं है वैल चलो मैं इसमें condition लगा सकता हूँ यह अगर यह just in case अगर यह वो चल रहा है तो मैं condition यहां पर लगा सकता हूँ मैं condition क्या लगा दूँगा मैं बोलूँगा भाई if अगर जो एना जो मेरे पास यह ना state मैंने का बाई अगर state के अंदर अगर user का जो login status है state dot is login अगर जो है वो equals equals अगर है null के ठीक है तो ही आप इसको call करो otherwise इसको call ना करो ठीक है मैंने condition लगा दी है यहां पर के भाई अगर आप जो है तो आप यह get profile कराके ना यह check कर वालो otherwise आप यह काम ना करो ठीक है तो मैंने यहां पर एक छोटा सा check लगा दिया अच्छा अच्छा अला कि उसको infinite चलना नहीं चाहिए वो कोई छोटा मोटा reason होगा जिसकी वज़ा से वो infinite चलना शुरू हो जा रहा है ओके I got it यह पता है क्यों हो रहा है use effect के अंदर मैंने empty array नहीं लगाया last में इसलिए यह हो रहा था इतनी जो है न obvious चीज़ें मैं आज miss कर रहा हूँ अब यह set हो जाना चाहिए ठीक है बिल्कुल set हो गया यह empty मैंने object यह empty array में लगाना भूल गया था इसलिए इंफाइनाइट चल रहा था ठीक है यह dependency array होता है अगर यह नहीं ना लगाऊ ना तो यह इंफाइनाइट हो जा हम चीज़ों को streamline कर लेते हैं अबके क्या किया हम कर चुके है अभी तक एक नजर मार लेते हैं उसके उपर हम हमारे पास क्या होता है कि जब हमारी app क्या होती है जब हमारी app start होती है तो automatically यह एक request मारता है जो कर दीन ओर ग्लोबल context के अंदर पूरा का पूरा user आगर सेव हो है automatically ठीक है अच्छा उसके बाद हमने लॉग आउट का बटन अभी तक नहीं बनाया हम जरा लॉग आउट का भी बटन बना लेते हैं कौन से पेज पर इसी नेव बार के अंदर ना हम लॉग आउट का एक बटन बना लेते हैं लॉग आउट कैसे करवाएंगे हैं वो भी अंदर बटन होगा लॉग आउट ठीक है और उस बटन के अन ट्लिक के ओपर आप क्या रोगे लॉग आउट कॉल कर रोगे ठीक है भी बना वाणी है यहां पर लॉग आउट handler बोल देता हूँ मैं इसको ठीक है यहाँ पर मुझे क्या बनाना पड़ेगा const logout handler equals to यह बना दिया मैं ठीक है और मैंने यहाँ पर क्या बोलना है अब Axios की API भी मैं call कर सकता हूँ और cookies को just मैं remove करवा दूँँगा तो उससे भी logout हो जाता है ठीक है जावा स्क्रिप्ट के अंदर ना cookies को कैसे remove करते हैं ठीक है how to delete all cookies यह इसने बना दिया ठीक है document.cookies के अंदर आप अगर यह चीज़ रखवा दो तो उससे तमाम की तमाम cookies क्या हो जाती है remove हो जाती है ठीक है यह शायद थोड़ा बहतर तरीगा है ठीक है तो आप यहां पे ना यह भी code लिखवा सकते हैं ऐसे करके जिससे क्या हो जाता है तमाम की तमाम cookies जो होती है आपकी वो गायब हो जाती है ठीक है तो जब आप जाकर देख लेते हैं कि इस logout के button को प्रेस करने से क्या हमारी cookies गायब हो जाती है पहले तो login करना होगा उसके लिए मैं login कर लेते हैं ताकि cookies आ जाएं पहले cookies आ गई मेरा नाम लिखवा गया है यहां पर अब मैंने क्या करना है अब logout का button प्रेस करके देखना है मुझे कि logout का button जो है काम कर रहा है कि नहीं कर रहा है token ऐसे लिखना था है यहां ठीक है को मैंने नाम गलत लिखवा था मापे रीफरेश किया इसको मैंने और logout दबाया एक बार और अब दुबारा रीफरेश करूंगा तो अड़े अभी भी गायब नहीं हुआ यह के बगवास है अभी भी यह वाजूद है token अगर मैं इसको empty string करवाद हूँ document.cookies को तो उससे भी गायब हो जाना चाहिए सब चीजें उड़ा दी मैंने इसमें से रीफरेश किया और एक बार को login कर लेता हूं मैं login करते ही मेरे पास data आगिया है यहां पर प्रोफाइल पर गया मैं रीफरेश किया अब logout का button प्रेस किया मैंने और दुबारा रीफरेश किया मैंने तो भी है अच्छा यह यहां पर से खतम नहीं हो रहा हम इसको server से भी खतम करवा सकते हैं ठीक है login वाली ही API को मैंने क्या कर लिया copy कर लिया और अब की बार मैं क्या लिखोंगा यहां पर logout लिखोंगा ठीक है अच्छा logout यहां पर लिख देता हूं exios नहीं है यहां पर exios को भी मुझे acquire करना है ठीक है exios को मैंने उठा लिया logout यहां पर बना लिया logout में मुझे कुछ भी ने डालना है यह सब कुछ ठीक है with credentials मुझे डालना होगा yes ठीक है with credentials मैंने यहां पर true लिखा थाकि credentials भी साथ में जाएं इसके और साथ में मैंने dispatch क्या लगाना होगा मैंने dispatch लगाना होगा user logout ठीक है user logout का मुझे dispatch लगाना होगा थाकि मेरे local जो context है न वहां से भी इस data को क्या कर दिया जाए remove कर दिया जाए जो भी data locally context के अंदर store हुआ होगा है ठीक है तो यह मैंने काम बहतरीन जबर्दस काम कर लिया ओके हो गिया सब कुछ refresh किया मैंने अब मैं logout का button अच्छा logout का मेरे पस वो server पर API नहीं बनी भी न वो भी बना लेते हैं जल्दी से ठीक है यह login वाले कोई मैंने क्या किया इसको duplicate कर लिया login वाले कोई ठीक है और इसका नाम क्या कर दिया मैंने logout कर दिया ठीक है खोला मैंने इसको open किया इसमें मुझे यह सब कुछ request वगरा नहीं चाहिए मुझे सिर्फ यह यह वाली line चाहिए इसमें request.cookies वाली सही है और नहीं इसके साथ मुझे ये भी चाहिए मैंने का भाई ये token के नाम से जो है ना इसका जो max age है वो क्या कर दो अप 0 कर दो max age 0 होते ही क्या हो जाएगा वो automatically गाइब हो जाएगा जो हमारे पास token ही हाँ पर save हुआगा है cookies के अंदर वो गाइब हो जाएगा और यहां पर मैं क्या बोलूँगा logout successful और इसके साथ कोई data मुझे नहीं भेजना है ठीक है तो जैसे मैंने रखवाया था वैसे ही मैंने उसको remove भी करवा दिया जैसे रखवाया था वैसे ही remove करवा दिया यह front end से direct भी हो सकता है मुझे यह API ना भी बनाऊ तो चलेगा front end से direct भी हो सकता है कामना अच्छा अब मैं जब logout का यहां पर button दबाऊंगा तो API हिट होगी और और महां से response किया है यह के बकवास है एरर आ गया server पर token is not defined okay सभी यहां पर बेने empty string रखवाना था ना token के अंदर empty string रखवाना था मैंने refresh किया मैंने अभी तक token मुची सब्सक्राइब logout का button लबाया अच्छा logout successful हो गया और यह सब भी यहां से गायब हो गया ठीक हो गया जी यह सब भी यहां से गायब हो गया और मेरा बहतरीन काम हो गया अब मैं refresh करूंगा तो मुझे यह सब कुछ नहीं दिखेगा तो मैंने login और logout का तो system बहुत अच्छा कर लिया जबरदस कर लिया काफी मतलब streamline कर लिया चीजों को लेकिन अब मेरे पास एक काम अभी भी रहता है एक काम अभी भी यह रहता है कि यह सारा कुछ जो मेरे पास ऊपर दिख रहा है ठीक है तो अब इसके लिए मैं क्या करूँगा इसके लिए मुझे छोटा सा एक चुन्ना मुन्ना सा काम करना होगा क्यार पहले तो logout का बटन इतना बुरा क्यों बनके आ रहा है यह मेरे समझ मिन्या है आओ जरा इसको सही कर लेते हैं पहले navbar.jsx अच्छा तो मैं क्या कर देता हूँ मैं उसी को करने लगा हूँ मैंने का link बना दिया इसको मैंने का link to login के page पे ले जाओ क्योंकि logout होने के बटन login के page पे जाता है एक्चली और मैंने का on click भी इस पे लगा दो सही है मैंने का भाई साब आप ये लिंक ही भुरह हो आप लेकिन आपके click होने पे logout का button काम कर दे सही है जो सब link थे मैंने इसको भी का भाई आप भी link हो अब ये logout हमारा काफी अच्छा दिख रहा है अब logout के click करने पर ये automatic मुझे log in पर भी लेकर आने शुरू हो जाएगा ये भी मेरा एक benefit हो गया ये वाला काम करने से अच्छा अब मैं ये वाली एप को यहीं तक रखूँगा अब ये जो अगला काम है न हमारा उसको मैं क्या करूँगा उसको मैं change कर दूँगा एक नया folder बना लूँगा उसके लिए मैं तक है मतलब separate रहे चीज़ें इसमें यानि JWT का सिर्फ काम हुआब इसमें और कोई काम नहीं हुआब इस code के अंदर ना काम पी हो रहा है और देता है काम पीश को नहीं है काम पीश को रहा है काम पीश को रहा है आद गार्ड अओ क्या पूच है श्यूट यह पता नहीं क्यों पूचता है बार बर बेड़ा घर किसका है यार मुझे डिलीट करना पड़ेगा इसको दोबारा अचा है काम करते है नो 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 इसको पहले पुश कर देता है इतने गोर्ड को पता चले वो सब चीजी आज उल्टी हो रही है न इससे पहले कि वो बिड़ा घर को उसका है यार बार बेड़ किसकोशी में हो गया है cd9 npm start कर से लिएंट अच्छ यह बन गया जी हमारे पास अच्छ नेरल ऑटमाटिक लिए प्डेट इंपोर्ट एस है कि हमेशा के लिए सेट मैट हो जाएगी बैल अब मैंने क्या करना है मैंने इसके अंदर चले जाना है CD 10